patient word noun के रूप में इसका मतलब होता है कोई मरीज, कोई रोगी, he is a cancer patient, वो cancer patient है, जब हम patient को adjective के रूप में यूज़ करते हैं, तो इसका मतलब होता है कि जिस इंसान के बारे में हम कह रहे हैं कि वो patient है, उसके पास धैरी है, उसके पास patience है, have patience, अगर हमें ये कहना हो, कि धैरी हमें रखो, have patience, we will say be patient, have patience, be patient, ठीक है, जो patient होता है, उसके पास patience होता है, ठीक है, adjective के रूप में, you need to be patient with me, तुम्हें मेरे साथ धैरी रखना होगा, अगर कोई student है, पढ़ने मूतना अच्छा नहीं है, तो I need to be patient with him, हमें उसके साथ धैरी रखना पड़ेगा, word है patient, spelling एक ह सिर्फ part of speech का अलग है, जब हम noun के रूप में इसका यूज करते हैं, तो मतलब अलग है, और जब आप adjective के रूप में यूज करते हैं, तो इसका मतलब अलग हो जाता है, ठीक है, अगर दोनों को मिला करके एक sentence अगर बनाना हो, एक ही sentence में अगर हम दोनों word को रखे, तो a patient needs to be patient with the doctor, अगर कोई रोगी है, तो उसे धैरे रखना चाहिए, किस के साथ, डॉक्टर के साथ, कि उसके दवा धीरे-धीरे काम करेगी, जरूरी नहीं तुरंत काम कर जाए,